हेलो दोस्तों, the study के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। इतिहास विषय को लेकर लोगों की समझ विकसित करने में the study संस्थान शुरू से ही समर्पित रहा है। इसी क्रम में आपकी आगामी संघ एवं राज्य सिविल सेवा परीक्षाओं को ध्यान में रखते हुए the study संस्थान क्विक रिवीजन ऑफ हिस्ट्री नाम से एक नई सीरीज शुरू कर रहा है, जो आपकी प्रारंभिक एवं मुख्य परीक्षाओं के लिए उपयोगी साबित होगी। तो चलिए ज़्यादा समय न लेते हुए शुरू करते हैं आज के टॉपिक से। हमारा पहला टॉपिक होगा प्राचीन भारतीय इतिहास के स्रोत। टॉपिक शुरू करने से पहले हम इतिहास का संक्षिप्त परिचय जान लेते हैं। इतिहास अतीत में किए गए मानव प्रयास की क्रमबद्ध कहानी है। वर्तमान के प्रकाश में अतीत का अध्ययन ही इतिहास कहलाता है। इसके अंतर्गत विगत घटनाओं का चिंतन किया जाता है, जिससे हमारी और हमारे समाज की दिशा व दशा का निर्धारण कर भविष्य को सुरक्षित रखने का प्रयास किया जाता है। वर्तमान मानव का स्वरूप क्रमिक विकास का ही परिणाम है। इतिहासकारों ने इसके अध्ययन को सरल बनाने हेतु इसे कई भागों में वर्गीकृत किया है। जिस काल का कोई लिखित साक्ष्य नहीं मिलता है उसे प्रागैतिहासिक काल कहते हैं, जैसे पाषाण काल। जिस काल में लिपि के साक्ष्य तो मिलते हैं किंतु लिपि को अभी तक पढ़ा नहीं जा सका है उसे आद्य ऐतिहासिक काल कहते हैं, जैसे सैंधव सभ्यता। जब से लिखित विवरण प्राप्त होते हैं उसे ऐतिहासिक काल कहा गया, जैसे छठी शताब्दी ईसा पूर्व का काल या महाजनपद काल। इन सभी कालक्रमों का अध्ययन हम ऐतिहासिक साक्ष्यों के आधार पर करते हैं। इन्हें दो वर्गों में बांटा गया है, पुरातात्विक साक्ष्य एवं साहित्यिक साक्ष्य। प्राचीन भारत के निवासियों ने अपने पीछे अनगिनत भौतिक अवशेषों को छोड़ा है, जिन्हें पुरातात्विक साक्ष्य कहते हैं। इनके अंतर्गत अभिलेख, स्मारक एवं भवन, सिक्के, मूर्तियां, चित्रकला एवं मोहरों को शामिल किया जाता है। तो चलिए शुरू करते हैं अभिलेखों से। प्राचीन भारत में अधिकांश अभिलेख पाषाण शिलाओं, स्तंभों, ताम्रपत्रों, दीवारों एवं प्रतिमाओं पर उत्कीर्ण किए गए हैं। इनका अध्ययन पुरालेख शास्त्र या एपिग्राफी कहलाता है तथा इनकी एवं अन्य पुराने दस्तावेजों की प्राचीन तिथि के अध्ययन को पुरालिपि शास्त्र या पेलियोग्राफी कहते हैं। सबसे पुराने अभिलेख Hadappa संस्कृति की मुहरों पर मिलते हैं, जिन्हें अभी तक पढ़ा नहीं जा सका है। सबसे प्राचीन अभिलेखों में मध्य एशिया के बोगज कोई से प्राप्त अभिलेख हैं। इन पर वैदिक देवता मित्र, वरुण, इंद्र और नासत्य के नाम मिलते हैं। इनसे ऋग्वेद की तिथि जानने में मदद मिलती है। सबसे पुराने अभिलेख जो पढ़े जा चुके हैं वे हैं तीसरी सदी ईसा पूर्व के अशोक के अभिलेख। अशोक के अधिकांश अभिलेख ब्राह्मी लिपि में हैं, जो बाएं से दाएं लिखी जाती थी। इसके अलावा कुछ अभिलेख खरोष्ठी लिपि में भी हैं, जो दाएं से बाएं लिखी जाती थी। साथ ही पाकिस्तान और अफगानिस्तान के अभिलेखों में यूनानी एवं अरमाइक लिपियों का भी प्रयोग हुआ है। सर्वप्रथम अठारह में जेम्स प्रिंसेप ने ब्राह्मी लिपि में लिखित अशोक के अभिलेख को पढ़ा था। मास्की, गुर्जरा, नेट्टूर एवं उदयगोलम से प्राप्त अभिलेखों में अशोक के नाम का स्पष्ट उल्लेख है।
जबकि अन्य अभिलेखों में उसे देवानाम पियदसि अर्थात देवों का प्यारा कहा गया है। अभिलेखों को राजकीय अलग अलग वर्गों में बांटा जा सकता है। राजकीय अभिलेखों में अधिकारियों एवं जनता के लिए जारी किए गए सामाजिक, धार्मिक एवं प्रशासनिक राज्यादेशों एवं निर्णयों की सूचनाएँ मिलती हैं। आनुष्ठानिक अभिलेखों को बौद्ध, जैन, वैष्णव, शैव आदि संप्रदायों के अनुयायियों ने उत्कीर्ण करवाया। आगे प्रशस्तियों का प्रचलन प्रारंभ हो गया, जिनमें राजाओं की विजयों की प्रशंसा की जाती थी। इन सभी के अलावा दान पत्र एवं भूमिदान अभिलेखों को भी शामिल किया जाता है, जिनसे प्राचीन भारत की भू व्यवस्था, प्रशासन आदि की सूचना मिलती है। ये अभिलेख अधिकतर ताम्रपत्रों पर उकेरे गए हैं। गैर सरकारी अभिलेखों में यवन राजदूत हेलियोडोरस का बेसनगर से प्राप्त गरुड़ स्तंभ लेख उल्लेखनीय है, जिससे भागवत धर्म के विकास की जानकारी मिलती है। चलिए अब बात करते हैं स्मारक और भवनों की। स्मारक और भवनों से संबंधित काल की आध्यात्मिकता एवं धर्मनिष्ठा की जानकारी मिलती है। जैसे Hadappa और मोहनजोदड़ो की खुदाई से सिंधु सभ्यता के विषय में पता चलता है। अतरंजी खेड़ा से प्राप्त लोहे के साक्ष्य एक हज़ार ईसा पूर्व में लोहे के प्रचलन के विषय में बताते हैं। महल एवं मंदिर तत्कालीन सांस्कृतिक पहलुओं की जानकारी प्रदान करते हैं। अब बात करते हैं सिक्कों की। अभिलेख, स्मारक और भवन के अतिरिक्त प्राचीन राजाओं द्वारा जारी किए गए सिक्कों से तत्कालीन राजनीतिक एवं आर्थिक व्यवस्था की जानकारी प्राप्त की जाती है। सिक्कों के अध्ययन को मुद्रा शास्त्र या न्यूमिस्मेटिक्स कहते हैं। पुराने सिक्के तांबे, चांदी, सोने और शीशे के बनते थे। प्राचीनतम सिक्कों को आहत सिक्के या पंचमार्क सिक्के कहा जाता है, क्योंकि इन्हें ठप्पा मारकर बनाया जाता था। इन पर पेड़, मछली, सांड, हाथी, अर्धचंद्र आदि के चिन्ह बने होते थे। आरंभिक सिक्कों पर इस तरह कुछ प्रतीक चिन्ह मिलते हैं, परंतु बाद के सिक्कों पर राजाओं और देवताओं के नाम तथा तिथियाँ भी उल्लिखित मिलती हैं। इन सिक्कों के उपलब्धि स्थान से राजनीतिक विस्तार एवं तिथि क्रम की जानकारी मिलती है। सबसे अधिक सिक्के मौर्योत्तर काल में बने, जो विशेषतः सीसे, पोटिन, तांबे, कांसे, चांदी और सोने के हैं। सातवाहनों ने सीसे तथा गुप्त शासकों ने सोने के सर्वाधिक सिक्के जारी किए। इन सबसे पता चलता है कि व्यापार वाणिज्य विशेषतः मौर्योत्तर काल एवं गुप्त काल के बीच अधिक विकसित अवस्था में रहा। सिक्कों पर लेख लिखने का कार्य सबसे पहले यवन शासकों ने प्रारंभ किया। सिक्कों पर राजवंशों और देवताओं के चित्र, धार्मिक प्रतीक और लेख भी अंकित रहते हैं, जो तत्कालीन कला और धर्म पर प्रकाश डालते हैं। चलिए अब बात करते हैं मूर्तियों की। प्राचीन भारतीय इतिहास में मूर्तियों का निर्माण कुषाण काल से आरंभ होता है। इस काल में गांधार, मथुरा एवं अमरावती मूर्ति कला शैली का विकास हुआ।
जहाँ गांधार मूर्तिकला शैली पर वैदेशिक प्रभाव है, वहीं मथुरा व अमरावती शैलियाँ स्वदेशी हैं। अब बात करते हैं चित्रकला की। चित्रकला से तत्कालीन समाज के मनोभावों को समझने में मदद मिलती है। जैसे अजंता के गुफा चित्र प्राचीन कलात्मक उपलब्धियों की विरासत हैं। इनमें बोधिसत्व पद्मपाणि के चित्र, मणासन राजकुमारी के चित्र से कलात्मक उन्नति का पूर्ण आभास होता है। अब बात करते हैं मुहरों की। अवशेषों से प्राप्त मुहरों से प्राचीन भारत का इतिहास लिखने में बहुत सहायता मिली है। मुहरों से व्यापारिक, धार्मिक, आर्थिक जीवन के बारे में पर्याप्त जानकारी मिलती है। Hadappa, मोहनजोदड़ो और बसाड़ से प्राप्त मिट्टी की मुहरों में बने धार्मिक प्रतीकों से उनके आध्यात्मिक पक्ष के विषय में जानकारी मिलती है। तो इस तरह हमने पुरातात्विक साक्ष्यों के विषय में जाना। चलिए अब बात करते हैं साहित्यिक साक्ष्यों की। साहित्यिक साक्ष्यों को हम धार्मिक साहित्य एवं लौकिक साहित्य में वर्गीकृत करके अध्ययन करते हैं। धार्मिक साहित्य के अंतर्गत ब्राह्मण एवं ब्राह्मणेतर ग्रंथों की चर्चा की जाती है। ब्राह्मण ग्रंथों में वेद, उपनिषद, रामायण, महाभारत, पुराण आदि आते हैं, जबकि ब्राह्मणेतर ग्रंथों में बौद्ध एवं जैन ग्रंथों को शामिल किया जाता है। यह साहित्य प्राचीन भारत की सामाजिक एवं सांस्कृतिक स्थिति पर प्रकाश डालता है। ऋग्वेद के काल को 1500 से 1000 ईसा पूर्व के मध्य का मानते हैं तथा 1000 से 500 ईसा पूर्व के बीच यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद, ब्राह्मणों, आरण्यकों एवं उपनिषदों का विकास हुआ। ऋग्वेद में मुख्यतः देवताओं की स्तुतियाँ हैं, परंतु बाद के वैदिक साहित्य में स्तुतियों के साथ साथ कर्मकांड, जादू टोना और पौराणिक आख्यान भी हैं। उपनिषदों में हमें दार्शनिक चिंतन देखने को मिलते हैं। वेदों को अच्छी तरह समझने के लिए छह वेदांगों की रचना की गई है, जो इस प्रकार हैं: शिक्षा, उच्चारण विधि, कल्प, कर्मकांड, व्याकरण, निरुक्त, भाषा विज्ञान, छंद और ज्योतिष। महाभारत, रामायण और प्रमुख पुराणों का अंतिम रूप से संकलन 400 ईस्वी के आसपास हुआ प्रतीत होता है। पुराणों की संख्या 18 है, जो प्राचीन काल से लेकर गुप्त काल तक की ऐतिहासिक घटनाओं के विषय में जानकारी उपलब्ध कराते हैं। इनके रचनाकार लोमहर्ष एवं उनके पुत्र उग्रश्रवा हैं। मत्स्य पुराण सबसे प्राचीन एवं प्रामाणिक है। जैन एवं बौद्ध ग्रंथों में ऐतिहासिक व्यक्तियों एवं घटनाओं का उल्लेख मिलता है। प्राचीन बौद्ध ग्रंथ पाली भाषा में लिखे गए थे। इनसे गौतम बुद्ध के जीवन के साथ साथ मगध, उत्तरी बिहार एवं पूर्वी उत्तर प्रदेश के कई शासकों की जानकारी मिलती है। जैन ग्रंथों की रचना प्राकृतिक भाषा में हुई थी। इनके आधार पर हमें महावीर कालीन बिहार एवं पूर्वी उत्तर प्रदेश के राजनीतिक इतिहास के पुनर्निर्माण में सहायता मिलती है। आइए अब बात करते हैं लौकिक साहित्य की।
लौकिक साहित्य के अंतर्गत ऐतिहासिक ग्रंथों, जीवनियों, धर्मसूत्र, स्मृतियों एवं टीकाओं को शामिल किया जाता है। ऐतिहासिक ग्रंथों में कौटिल्य का अर्थशास्त्र अत्यंत महत्वपूर्ण ग्रंथ है। इसमें प्राचीन भारतीय राजतंत्र तथा अर्थव्यवस्था के अध्ययन के लिए महत्वपूर्ण सामग्री मिलती है। कल्हण द्वारा रचित राजतरंगिणी भी विशेष रूप से उल्लेखनीय है। यह संस्कृत साहित्य में ऐतिहासिक घटनाओं के क्रमबद्ध इतिहास लिखने का प्रथम प्रयास है, जिसमें आदिकाल से लेकर ग्यारह सौ इक्यावन ईस्वी के आरंभ तक के कश्मीर के प्रत्येक शासक के काल की घटनाओं का क्रमानुसार वर्णन दिया गया है। अर्ध ऐतिहासिक ग्रंथों में पाणिनि की अष्टाध्यायी, कात्यायन की वर्तिका, पतंजलि का महाभाष्य, कालिदास का अभिज्ञान शाकुंतलम, मालविकाग्निमित्रम आदि रचनाएं शामिल की जाती हैं। जीवनियों में अश्वघोष द्वारा रचित बुद्ध चरित, बाणभट्ट की हर्षचरित, विल्हण की विक्रमांक देवचरित आदि शामिल की जाती हैं। दक्षिण भारत के इतिहास की जानकारी संगम साहित्य से प्राप्त की जा सकती है, जिसमें तोलकापियम, तिरुक्कुरल, अहनानूरु, पुरनानूरु, सिलप्पादिकारम, मणिमेखलई आदि शामिल। इस प्रकार भारतीय साहित्य से प्राचीन भारत की जानकारी प्राप्त की जाती है। इसके अलावा विदेशी साहित्य या विदेशी विवरणों को भारतीय साहित्य का अनुपूरक बनाया जा सकता है। पर्यटक बनकर आए या भारतीय धर्म को अपनाकर अनेक यूनानी, रोमन और चीनी यात्री भारत आए और अपनी आँखों देखे भारत के विवरण को लिखकर छोड़ा। आइए बात करते हैं यूनान एवं रोम के लेखकों की। यूनान के प्राचीन लेखकों में टेसियस तथा हेरोडोटस के नाम प्रसिद्ध हैं। टेसियस ईरान का राज्य वैद्य था। इसके वर्णन अधिकांश कल्पित कहानियाँ हैं। हेरोडोटस को इतिहास का पिता कहा जाता है। इसके द्वारा पाँचवीं सदी ईसा पूर्व में लिखी गई हिस्टोरिका में भारत और फारस के संबंधों का वर्णन मिलता है। 326 ईसा पूर्व में सिकंदर के साथ आने वाले यूनानी लेखक नियार्कस, ओनेसिक्रिटस और एरिस्टोबुलस थे। सिकंदर के बाद के लेखकों में तीन राजदूतों मेगस्थनीज, डाइमेकस एवं डायोनिसियस के नाम उल्लेखनीय हैं। सिकंदर के बाद के लेखकों में तीन राजदूतों मेगस्थनीज, डाइमेकस एवं डायोनिसियस के नाम उल्लेखनीय हैं। मेगस्थनीज की इंडिका में मौर्य काल के समाज एवं संस्कृति का वर्णन मिलता है। डायोनिसियस मिस्र के शासक टॉलमी फिलाडेल्फस का राजदूत था, जो बिंदुसार के राज दरबार में आया था। Periplus of the Erythraean Sea और टॉलमी की ज्योग्राफी नामक पुस्तकों से भी प्राचीन भूगोल एवं वाणिज्य के अध्ययन के लिए प्रचुर सामग्री मिलती है। प्लिनी की नेचुरल हिस्टोरिका ईसा की पहली सदी की है, जो भारत और इटली के बीच होने वाले व्यापार की जानकारी देती है। इसके अलावा प्राचीन भारतीय इतिहास के स्रोतों में चीनी यात्रियों के वृत्तांत महत्वपूर्ण स्थान रखते हैं।
ये चीनी यात्री बौद्ध मतानुयायी थे तथा भारत में बौद्ध तीर्थों का दर्शन करने एवं बौद्ध धर्म का अध्ययन करने के लिए भारत आए थे। इनमें प्रमुख थे फाह्यान, जो ईसा की पाँचवीं सदी के प्रारंभ में आया था। यह चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के शासनकाल में भारत आया था। इसने गुप्तकालीन भारत की सामाजिक, धार्मिक और आर्थिक स्थिति पर प्रकाश डाला है। इसके बाद ह्वेनसांग सातवीं सदी के उत्तरार्ध में हर्षवर्धन के समय भारत आया था। इसने हर्षकालीन भारत के बारे में अपनी रचना सीयू की में लिखा है। सातवीं सदी के अंत में ही इत्सिंग भारत आया। इसने अपने विवरण में नालंदा विश्वविद्यालय, विक्रमशिला विश्वविद्यालय तथा तत्कालीन भारत का वर्णन किया है। तो दोस्तों, इस प्रकार हमने प्राचीन भारतीय इतिहास के महत्वपूर्ण स्रोतों से संबंधित टॉपिक को कवर किया। नेक्स्ट लेक्चर में हम इससे आगे बढ़ते हुए पूर्व ऐतिहासिक काल के विषय में जानेंगे। तब तक हमारे साथ बने रहिए और हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you.